एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके और हमारे चैनल पे। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे CUET PG political science 2024 का क्या कट ऑफ रह सकता है। ये डेटा के हिसाब से हम लोग चर्चा करेंगे। इस पर कुछ कमेंट आए थे कि political science का कट ऑफ क्या रहने रह सकता है साल 2024 के इंट्रेंस एग्जाम जो हुआ है CUET PG का। तो अगर हम बात करें Top Universities की, जैसे JNU, DU और आपका BBAU, UOH और BHU जैसे CURAJ जैसे Top Universities की, जिसमें स्टूडेंट काफ़ी डिमांड करते हैं, और भी काफ़ी सारी Central University शामिल है, उसकी मैं अभी बात नहीं कर रहा हूँ। जो टॉप की यूनिवर्सिटीज़ है उसका क्या कट ऑफ रह सकता है पिछले साल के ट्रेंड के हिसाब से मैं आपको बताऊँगा। जो मोस्ट स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते हैं political science course में, वो आपका JNU और BHU को टारगेट करते हैं। JNU को मैक्सिमम स्टूडेंट टारगेट करते हैं, ऐसा मैंने देखा है, और इसी के बारे में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस भी स्टूडेंट के द्वारा पूछे जाते हैं। तो कैटेगरी वाइज मैं कट ऑफ बताने के प्रयास करूंगा। इसमें JNU की अगर हम बात करें तो यहाँ पे तीन प्रकार के political science में ही कोर्सेज देखने को मिलते हैं, और भी काफ़ी सारे पॉइंट भी इसमें कंसिडर किए जाते हैं। तो क्या कुछ रह सकता है cut off BHU, JNU, UOH जैसे Top Universities का, आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। उससे पहले देख लेते हैं डाटा क्या रहा है, जो political science course है उसका क्या डाटा रहा है, कितने स्टूडेंट ने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया है, कितने छात्रों ने एग्ज़ाम दिया। तो ये है political science, आप सभी देख सकते हैं तीर का निशान वाला कोड है इसका HUQP18। और अगर हम स्टूडेंट की बात करें, यहाँ पे स्टूडेंट की बात करें तो रजिस्टर्ड स्टूडेंट की संख्या थी इकतालीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे, और अपीयर स्टूडेंट की संख्या की बात करें तो तीस हज़ार दो सौ बयालीस स्टूडेंट अपीयर हुए थे। तो इस डेटा के हिसाब से हम लोग मान के चल सकते हैं कि सेवेंटी परसेंट के आसपास, लगभग सेवेंटी परसेंट के आसपास ही स्टूडेंट यहाँ पे एग्ज़ाम में अपीयर हुए हैं। और इस हिसाब से बात करें Top University की सीट की, तो लगभग यहाँ पे मान के चल सकते हैं कि टू हंड्रेड फिफ्टी के आसपास टोटल कैटेगरीज मिला करके सीट होंगी सारे यूनिवर्सिटी की। टॉप फोर फाइव जो Top University जो मैं थंबनेल में लिखा हूँ उसके हिसाब से JNU, BHU, CURAJ, BBAU जैसी यूनिवर्सिटीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। तो टू फिफ्टी प्लस सीट है यहाँ पे, दो सौ पचास के आसपास मान लीजिए सभी कैटेगरीज की मिला करके। तो अगर हम safe score की बात करें पिछले साल के डेटा के हिसाब से, पिछले साल की डेटा के हिसाब से अगर हम बात करें safe score क्या रह सकता है आपका, तो मेरे हिसाब से अगर safe score की बात करें पिछले साल के हिसाब से, पिछले साल यहाँ पे टू हंड्रेड एंड टेन प्लस जिनका मार्क्स था, थ्री हंड्रेड में पिछले बार भी कट ऑफ बना था JNU में। तो यहाँ पे अगर दो सौ प्लस मार्क्स अगर आपका रहता है तो आप मान के चल सकते हैं कि आपका JNU जैसी Top Universities में या फिर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जैसी Top Universities में आपका एडमिशन हो जाएगा MA political science में। JNU में तीन प्रकार का MA political science चलता है, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ।
लेकिन अगर आप political science किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे वो तीनों में से कोई भी हो, I R M हो या पी ओ एल एम हो, कोई भी हो, तो 210 प्लस अगर आपका मार्क्स है तो JNU में जनरल कैटेगरी से भी आपके चांसेस बनेंगे। वहीं अगर हम बात करें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की तो 205, 204 के आसपास मार्क्स है, 6 तक, 204 से लेकर 6 के बीच में ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए। ओ बी सी कैटेगरी के लिए 200 प्लस मार्क्स, 200 से 205 के बीच में अगर आपका मार्क्स है, 4-5 नंबर का ही यहाँ पे अंतर रहेगा, उससे ज़्यादा अंतर नहीं रहने वाला है। जनरल कैटेगरी और O B C E W S की मैं बात कर रहा हूँ। वहीं एस सी एस टी की कट ऑफ की बात की जाए तो कट ऑफ मान के चल सकते हैं 20 नंबर से लेकर 30 नंबर तक माइनस कर सकते हैं आप सभी, 20 से 30 नंबर माइनस कर सकते हैं। BHU की अगर हम बात करें कट ऑफ की, या UOH की बात करें, या किसी और Top Universities की बात करें सब्जेक्ट की, इसी सब्जेक्ट की जय political science की, तो आपका जो कट ऑफ है 190 प्लस अगर आपका मार्क्स रहता है जनरल कैटेगरी में, और 160 70 प्लस मार्क्स रहता है, अगर 170 प्लस मार्क्स रहता है एस सी एस टी कैटेगरी में, तो मान के चल सकते हैं कि आपको किसी न किसी राउंड में आराम से एडमिशन Top Universities में political science में मिल जाएगा। पिछले साल के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, और भी कम कट ऑफ गई थी कई सारी यूनिवर्सिटी जो लो रैंक की है उसमें तो अगर आपका मार्क्स 100 भी है तो भी एडमिशन हो गया था, जबकि 400 नंबर में पिछले साल एग्ज़ाम हुआ था। तो इस बार 300 मार्क्स कहीं हुए थे, तो हो सकता है कि 70 मार्क्स पे ही कई सारी यूनिवर्सिटी में, जैसे कि आपका मैं बात करूँ जो कि बिहार में, बिहार के गया में है Central University साउथ बिहार, इसमें तो 70-60 मार्क्स भी होगा आपका तो भी आराम से एडमिशन लास्ट राउंड तक हो जाता है। चौथा पाँचवा राउंड तक काउंसलिंग होता है और वहाँ पे स्टूडेंट सीट छोड़ देते हैं, तो एडमिशन के चांसेस आपके बनेंगे। 200 प्लस अगर आपके मार्क्स है तो Top Universities में आराम से हो जाएंगे। 170 प्लस है तो आप काउंसलिंग में ज़रूर भाग लीजिएगा Top Universities की। और अगर low marks है उससे तो लो रैंक वाले कुछ यूनिवर्सिटीज़ को भी टारगेट कीजिए, जैसा कि मैंने बताया साउथ बिहार को भी आप टारगेट कर सकते हैं। वैसे आपका मार्क्स अगर 150 प्लस है तो आप सभी यूनिवर्सिटीज़ में एप्लीकेशन जरूर डालिएगा, रजिस्ट्रेशन जरूर कीजिएगा। कट ऑफ Top Universities के लिए एक बार फिर मैं बता देता हूँ 200 प्लस रहने वाला है, 200 प्लस अगर आपके मार्क्स है 300 में तो Top Universities को आप टारगेट कर सकते हैं, मतलब सेफ मान सकते हैं। और 180 प्लस है तब भी एडमिशन होने के बिल्कुल चांसेस रहेंगे। ऐसा नहीं है, काफ़ी सारे स्टूडेंट ज़रूर एग्ज़ाम दिए हैं लेकिन काउंसलिंग इसमें से 50% या 40% स्टूडेंट ही कराएंगे और उनमें से भी 30% स्टूडेंट एडमिशन ही नहीं लेंगे। कहीं ना कहीं वो किसी साधारण जगह से भी MA political science करते हैं, जैसे इग्नू वगैरह से भी। तो यहाँ पे कट ऑफ हाई नहीं रहेगा, लास्ट लास्ट तक काफ़ी सारे यूनिवर्सिटीज़ में कट ऑफ लो चला जाएगा, 160 170 भी चला जा सकता है, जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन शुरुआती जो कट ऑफ है, जो safe score है, वो आप मान के चल सकते हैं 200 प्लस मार्क्स, ये आपका safe score रह सकता है। आगे भी मैं इसी तरह का वीडियो आपके लिए बनाता रहूँगा और काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी प्रकार का आपको हेल्प चाहिए या किसी भी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में आपको जानना है जो कि CUET PG में शामिल है तो आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। WhatsApp group और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप सभी टेलीग्राम और WhatsApp group ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ भी डाउट हो, कुछ भी प्रश्न हो, कोई भी परेशानी हो तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching this video. Have a nice day.